नमस्कार, मैं अजय रस्तोगी। challenge news की तरफ से हम जो प्रथम चरण का चुनाव हुआ है उत्तर प्रदेश में, सात चरणों में आपको पता ही है उत्तर प्रदेश में चुनाव होने जा रहे हैं और पहले चरण का जो चुनाव 10 फरवरी को हुआ है अट्ठावन सीटों पर, हम उसका एक छोटा सा विश्लेषण आपके सामने प्रस्तुत करना चाहते हैं। हम ये भी कोई भविष्यवाणी challenge news की तरफ से नहीं करना चाहते कि कौन सी पार्टी जीत रही है और कौन सी पार्टी हारी है, लेकिन इस चुनाव में जो महत्वपूर्ण चीज़ है, जो सबसे ज़्यादा उभर के आई है, हम उस उन मुद्दों पर, उन बातों, उन चीज़ों पर हम आप ज़रूर चर्चा करना चाहते हैं और आपका ध्यान भी आकर्षित करना चाहते हैं उस विषय पर कि इस बार जो वोटर है, इस बार जो वोटर है उसने मुद्दों पर वोट डालने का प्रयास करा, चाहे वो महंगाई का मुद्दा हो, चाहे वो शिक्षा का मुद्दा हो, चाहे वो स्वास्थ्य का मुद्दा हो, चाहे वो कृषि से आधारित मुद्दा हो, चाहे वो श्रम कानून के ऊपर मुद्दा हो, चाहे वो सुरक्षा का मुद्दा हो। तो ये एक किसी भी लोकतंत्र के लिए एक पॉजिटिव चीज़ है कि हम जो है मुद्दे पर वोट डाल रहे हैं। हम जाति और धर्म से कुछ ऊपर उभरते हुए नजर आए हैं। सांप्रदायिक ध्रुवीकरण भी इस बार उतना नज़र नहीं आया जितना पिछले चुनाव में नज़र आया था। 2017 का जो चुनाव था वो पूरा धार्मिक ध्रुवीकरण पर था, लेकिन इस बार वो ध्रुवीकरण कमज़ोर नज़र आया है। उसका रीज़न जो हम महसूस करते हैं, उसका रीज़न है पश्चिमी उत्तर प्रदेश का जो जो किसान बहुल क्षेत्र है, वो जो किसानों की कृषि कानून को लेकर जो एक आंदोलन चला था, सवा साल का, सवा साल कानून का जो आंदोलन चला, और उस आंदोलन की खासियत ये रही कि उसने मुद्दों पर आधारित अपने आंदोलन को शांतिपूर्वक तरीके से करा और उसके अंदर उसने अपने अपने साथ साथ में खेती और मजदूरों को भी जोड़ा उस आंदोलन ने। उस, उस आंदोलन ने कृषि जो श्रमिक हैं उनको भी अपने आंदोलन के साथ जोड़ा, मध्यम वर्ग को अपने साथ जोड़ा। उस आंदोलन से जो सकारात्मक सोच वाले लोग हैं वो भी उस आंदोलन से जुड़े और उस आंदोलन ने जो जीत हासिल करी, उस जीत ने भी किसानों का मनोबल ऊंचा करा और युवा और स्टूडेंट्स ने, मध्यम वर्गीय ने और श्रमिकों ने ये महसूस किया कि अगर हम अपनी बातों को उठाएंगे तो हम जो सरकार का चयन करते हैं उस सरकार से अपने अधिकारों को हासिल कर सकते हैं। ये इस चुनाव का एक जो पहले चरण का है, ये चीज़ एक उभर के आई है और इसका सीधा सीधा प्रभाव हम इस चुनाव पर कहेंगे कि किसान आंदोलन का प्रभाव सीधा सीधा हमें नजर आता है। ये किसी भी डेमोक्रेसी के लिए एक सकारात्मक चीज़ है, ये एक शुभ संकेत है। अगर हम सरकार का चयन मुद्दों पर करते हैं तो ये चयन बहुत ही अच्छा होता है और भविष्य के लिए भी ये चयन बहुत अच्छा है। और जो दूसरे चरण का चुनाव होने जा रहा है पचपन सीटों पर, वो भी कृषि पर आधारित ही क्षेत्र है। वो बदायूं, सॉरी सहारनपुर, संभल, बिजनौर, मुरादाबाद, इन सीटों पर चुनाव होगा। ये भी कृषि आधारित ही क्षेत्र हैं, यहाँ पर भी जो खेती पर आधारित लोग ज़्यादा जुड़े हुए हैं और ये हिस्सा भी कृषि आंदोलन से जुड़ा हुआ है। तो हमें ये चीज़ किस कृषि आंदोलन का प्रभाव सीधा सीधा इस चरण में भी हमें नज़र आ सकता है, जो पचपन सीटें हैं। और मैं कहूँगा कि पूरा चुनाव ये इस पहले चरण ने उत्तर प्रदेश के चुनाव को दिशा दी है कि हम मुद्दों पर आधारित चुनाव करें और मुद्दों पर आधारित चुनाव हमेशा होना चाहिए और हमेशा ऐसी सरकार का हमें गठन करना चाहिए जिससे हम उसके मैनिफेस्टो में बात कर सकें कि आप इस मैनिफेस्टो को लेकर सरकार का आपने गठन किया था और आपने इतने कार्यकाल समय में अपने मैनिफेस्टो पे कितना काम किया है, उस पर कितना आप सफल रहे हो, कितना असफल रहे हो, और असफल रहे हो तो उसके पीछे रीज़न क्या है। हमें हमेशा जवाबदेही सरकार का गठन करना चाहिए और सवाल हमें कुछ हल्का सा इस पहले चरण में हमें महसूस होता है कि हम कहीं ना कहीं इतने जागरूक ज़रूर हुए हैं किसान आंदोलन की वजह से कि हम जवाबदेही सरकार का गठन करने की तरफ बढ़ रहे हैं। धन्यवाद।